UPHJS 2012 Mains question answer, law paper 2, procedure and evidence, CrPC, CPC, evidence. तो फर्स्ट क्वेश्चन जो इसमें है, मैं क्वेश्चन रीड कर देता हूँ। थोड़ा सा पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि Mains के आंसर्स को अप्रोच कैसे करना है। जब Mains में कोई क्वेश्चन आता है तो Mains के क्वेश्चंस के साथ एक बड़ी कंफ्यूजन होती है कि उसको अप्रोच कैसे करें, कितने वर्ड्स में लिखें, कितना टाइम लगाएँ एक आंसर के ऊपर। तो मैं मैं थोड़ा before starting my discussion on UPHJS 2012 Mains question paper, उसके जो आंसर्स है उसको मैं डिटेल में सॉल्व करूँगा सारे क्वेश्चंस को। तो उससे पहले मैं आपको थोड़ा सा बता दूँ कि कैसे आप वो कैसे आप अप्रोच करेंगे क्वेश्चन को, कितने वर्ड्स में लिखेंगे। तो जो फर्स्ट पॉइंट है जो आपने नोट डाउन कर लेना है कि write as it is required, write as it is required. जितना कहा गया है, जितना पूछा गया है, जो क्वेश्चन कह रही है, आपने आंसर उसका ही लिखना है, आपने उससे अधिक नहीं लिखना है। क्योंकि जब आप क्वेश्चन पेपर को देखते हैं तो आप देखेंगे बीस ट्वेंटी क्वेश्चन के आसपास हैं, या कईयों में उससे ज़्यादा भी हैं, कुछ दस नंबर के भी हैं, कुछ पाँच नंबर के हैं, कुछ बीस नंबर के हैं, तो अलग-अलग हैं। तो नेचुरली आपने उसके अकॉर्डिंगली अपने आप को डिज़ाइन करना होगा कि आप कितने वर्ड्स में उसको लिखें, क्योंकि आप अप्रोच उसी, उसी आधार पर आप कर सकते हैं, क्योंकि समय भी आपके पास तीन घंटे ही है। तो नेचुरली अगर आपने एक क्वेश्चन के ऊपर ज़्यादा समय लगा दिया या, या उसको तीन सौ चार या उसको तीन चार पेज में लिखने की कोशिश करी, तो उससे क्या होगा कि आप दूसरे क्वेश्चंस को अप्रोच नहीं कर पाएँगे, उसको अटेम्प्ट नहीं कर पाएँगे। तो इसलिए सबसे पहला जो प्रिंसिपल है जो आपने याद रखना है वो ये है कि write as it is required, उससे ज़्यादा नहीं रखना है। आपने अपने आप को कॉन्सेप्चुलाइज करना है, थिंक करना है, क्योंकि आपने जब क्वेश्चन पढ़ना है तो आपने क्वेश्चन पढ़कर आपने जल्दी से विदिन एक क्वेश्चन के ऊपर आप कोशिश करें जितना ट्वेंटी सेकेंड्स थर्टी सेकेंड्स में आप समझ जाएँ कि क्या क्वेश्चन कह रहा है, या मैक्सिमम एक मिनट अगर लेंदी क्वेश्चन है तो। अगर ज़्यादा अगर जजमेंट राइटिंग वाली क्वेश्चन है उनके बारे में नहीं कह रहा हूँ मैं, उसमें थोड़ा ज़्यादा समय ज़्यादा लग सकता है, बट दूसरे क्वेश्चंस को विद इन वन मिनट आपने समझ लेना है और आपने उसको, उसको कि क्या आपका जो डायरेक्शन है आंसर की वो क्या होगी उसको डिसाइड कर लेना है कि क्या क्वेश्चन कह रहा है। जैसे फर्स्ट क्वेश्चन से ही क्लियर हो जाएगा जब मैं फर्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करूँगा तो। और जहाँ तक सवाल है कि कितने वर्ड्स में लिखूं, तो उसके लिए मेरा जो अपना फॉर्मूला है वो मैं बता दूँ आपको कि अगर पाँच नंबर का अ-, अगर क्वेश्चन है, अगर फाइव मार्क्स में आपका क्वेश्चन है तो आप मैक्सिमम नाइन्टी वर्ड्स आप ले सकते हैं, नाइन्टी वर्ड्स से ज़्यादा नहीं जाना चाहिए और मैक्सिमम फाइव मिनट्स। अगर पाँच नंबर का क्वेश्चन है तो पाँच मिनट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए।
अगर 10 नंबर का क्वेश्चन है तो अराउंड 170 वर्ड्स और 8 से 10 मिनट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और 20 मिनट्स का अगर 20, 20 मार्क्स का अगर क्वेश्चन है तो फिर आपका 12 से 14 मिनट मैक्सिमम और 300 वर्ड मैक्सिमम। तो ये, ये फॉर्मूला आपने भी ऐसे ही चलना पड़ेगा एग्जाम में कि अगर 5 नंबर का क्वेश्चन है तो आपने रखना है कि ठीक है मैं इसको, अ, 80 टू 90 वर्ड्स में मैं इसको लिख दूंगा और पाँच, पाँच मिनट से ज़्यादा नहीं लूंगा इसमें, इसके ऊपर मैं। अगर दस, 10 नंबर का क्वेश्चन है तो फिर 8 से 10 मिनट आप ले सकते हैं। अगर 20 मार्क्स का क्वेश्चन है तो आप 12 से 14 मिनट ले सकते हैं, लेकिन वो डिपेंड करता है क्वेश्चन के ऊपर भी और कि कितना लंबा क्वेश्चन है, लेंथ क्या है क्वेश्चन की। लेंदी अगर है तो आपको नेचुरली क्वेश्चन पढ़कर समझने में आपका ज़्यादा समय जा सकता है। लेकिन हाँ, एक, एक एवरेज आपको लेकर चलना पड़ेगा एक, सो that आप उसको अप्रोच कर सकें, सारे क्वेश्चंस आप लिख सकें। तो इसमें और, और एक दो चीजें क्या है कि जब आप आंसर लिखते हैं तो आंसर लिखने में आपका जो, जो, जो पॉइंट्स आपने ध्यान रखने हैं वो है कॉन्सेप्ट, डायमेंशन क्या है उसका, आप उसको लिंक कैसे कर रहे हैं। जैसे कॉन्स्टिट्यूशनली अगर आपका, अगर उस पॉइंट के ऊपर कोई कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस हैं, आर्टिकल्स हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल एसेंस है उसका कोई, तो वो आपको रखना पड़ेगा। तो जो आंसर राइटिंग में मेनली कॉम्प्रिहेंसिव अप्रोच होना चाहिए आपका, टाइम मैनेजमेंट स्किल आपकी अच्छी होनी चाहिए सो that आप आंसर्स अटेम्प्ट कर सकें, क्योंकि ये काफ़ी मुश्किल होता है इतना लेंदी पेपर सॉल्व कर पाना इतने कम समय में, 3 घंटे में। और जो लिंकेज है वो जरूर होना चाहिए, म-, अ, चाहे वो उस प्रोविज जैसे सीआरपीसी के क्वेश्चंस हैं तो सीआरपीसी के ही अगर जैसे अभी आप देखेंगे, अभी एक क्वेश्चन मैं सॉल्व करूंगा इसमें चार्ज से रिलेटेड है, तो नेचुरली सीआरपीसी के ही 2 सेक्शंस हैं उसमें, तो वो एक लिंक होना चाहिए आपको। अग-, अगर आपके पास जानकारी है उसकी तो आप नेचुरली उसको लिखें। अगर उसका कोई कॉन्स्टिट्यूशनल या कोई जुरिस्प्रूडेंशियल एसेंस आप उसमें डालना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं, इनकॉर्पोरेट कर सकते हैं उसमें। लेकिन हाँ, आपने ये ध्यान रखना है कि उससे आपका समय ज़्यादा ना जाए और जो ल-, वो आप उसको एक लाइन या दो लाइन में लिख दें अगर आपके पास, अ, इंफॉर्मेशन अवेलेबल है तो, right. And you can not afford more than that, right? You have to, so you have to make it happen. Now let's start, um, our discussion on, uh, this. तो फर्स्ट क्वेश्चन जो है, मैं पहले क्वेश्चन रीड कर देता हूँ। होपफुली आपके पास क्वेश्चन बैंक होगा, आप क्वेश्चन बैंक अपने सामने रखें जब इस, इस लेक्चर को आप सुन रहे हैं तो। तो फर्स्ट क्वेश्चन कहता है, under what circumstances a statement made by accused before police officer can be used in evidence. ये दो पार्ट में है ये दो क्वेश्चन, तो मैं इसको भी दो पार्ट में ही सॉल्व करूंगा। फर्स्ट पार्ट जो है वो आपका सेक्शन 161, 162 सीआरपीसी के ऊपर है, सेकेंड पार्ट आपका सेक्शन 27 Evidence एक्ट के ऊपर है। तो जो फर्स्ट पार्ट है वो कहता है under what circumstances a statement made by accused before police officer can be used in evidence. कौन, किस परिस्थितियों में जो अक्यूज्ड है, जो आरोपी है, उसका स्टेटमेंट पुलिस ऑफिसर को दिया गया है तो वो एविडेंस में यूज किया जा सकता है, अंडर what circumstances. तो सबसे पहले मैं थोड़ा आपको ब्रीफ कर दूँ सो that आपको इससे रिलेटेड कोई दूसरे क्वेश्चंस भी अगर इन सेक्शन से रिलेटेड आए तो आपको उनको सॉल्व करने में दिक्कत ना आए। तो ऐसा ना हो कि आपने एक डायरेक्टली डायरेक्ट क्वेश्चन आपने देख लिया तो आपको दूसरे क्वेश्चन सॉल्व आप ना कर पाए। इससे इस पॉइंट के ऊपर अगर आता है तो मैं थोड़ा पहले डिस्कस कर लेता हूँ सेक्शन 161 को और 162 को। जल्दी से मैं सेक्शन 161 क्या कहती है, दो तीन पॉइंट लाइनें आपने याद रखनी है, हर ऐसे इंपॉर्टेंट सेक्शंस की टू थ्री लाइंस आपने याद रखनी है। जैसे सेक्शन 161 को जब आप रीड करोगे तो सेक्शन 161 क्या कहता है, कहता है एनी इन्वेस्टिंग ऑफिसर और police officer acting on the requisition of such officer examine orally any person supposed to be acquainted with the facts and circumstances of the case. जब आप रीड कर रहे हैं सेक्शन 61, 161 को, तो नेचुरली आपको पूरी की पूरी, पूरा का पूरा सेक्शन याद नहीं रह सकता, पॉसिबल नहीं है। आपने आंसर्स अपनी लैंग्वेज में लिखनी है, लेकिन हाँ कुछ वर्ड्स आप याद रह सकते हैं। जैसे कि क्या है, कह रहा है ना कि examine orally, oral examination, examine orally any person, any person, any person. तो अब यहाँ पर आपने आगे क्वेश्चंस में आ सकता है कि एनी पर्सन में कौन-कौन आते हैं। Acquainted with the facts and circumstances of the case. अब ये यहाँ पर एक्वेंटेड विद, अगर आपने ये ऐसे, ऐसे फ्रेजल अपने फ्रेजेस याद हैं तो नेचुरली फिर आप आंसर लिख सकते हैं। उसके बाद आपने याद रखना है 161 में such person is bound to answer truly, bound to answer truly all questions. And third last point इसमें आपने जो याद रखना है वो है राइटिंग में investigating officer, investigating investigation officer उसको रिड्यूस करेगा इन राइटिंग में। तो चार पॉइंट मैंने आपसे बताया। फर्स्ट पॉइंट था ओरल एग्जामिनेशन, आप इससे ये लाइन लिख सकते हैं कि एनी इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर और any police officer may examine orally any person supposed to be acquainted with the facts and circumstances of the case. Second point इसमें आप ये याद रख सकते हैं, अगर आप ये याद रखते हैं कि bound to answer truly all questions means, तो यहाँ पर ये जो एनी पर्सन की कैटेगरी में कौन-कौन आता है ये अभी मैं डिस्कस करूँगा। तो वो बाउंड है आंसर करने के लिए truly all questions relating to such case.
उन सच, उन सारे केसेस को। लेकिन यहाँ पर इसमें क्या है, जब आप सेक्शंस को रीड करेंगे तो वो कहता है except the answers, except the questions the answer to which have a tendency to expose him to a criminal charge और टू अ पेनल्टी और फॉरफीचर। वैसे क्वेश्चंस का आंसर उस नहीं करना है उसने जो कि उसको खुद को लिए वो इंक्रिमिनेटिंग हो, वो उसको खुद को फंसाने वाला हो, तो वैसे क्वेश्चंस का आंसर करने से वो अवॉइड कर सकता है। तो मैंने बताया कि जहाँ पर भी आपको, वैसे यहाँ पर इस क्वेश्चन के लिए तो आपका आंसर जो है वो मैं बताऊँगा आपको इस क्वेश्चन के लिए क्या आंसर है, जो क्वेश्चन है। मैं आपको थोड़ा 161 के बारे में बता रहा था कि 161 क्या है। तो 161 में ये सारे पॉइंट्स अब जब याद रखते हैं तो एक क्वेश्चन इसमें और भी आता है कि क्या 161 को 161 में जो पुलिस कलेक्ट कर रही है, इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर जो एविडेंस कलेक्ट कर रहे हैं, उस एविडेंस का करेंगे क्या? अगर उसकी एविडेंशियरी वैल्यू नहीं है तो उस एविडेंस का किया क्या जाएगा? वो एविडेंस यूज कहाँ होगा? अगर कहते हैं कि वो सब्सटेंटिव एविडेंस नहीं है, अगर कहते हैं कि 161 में जो स्टेटमेंट रिकॉर्ड की गई, जो इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर ने एविडेंस लिया, जो कलेक्ट किया, उसको जो आंसर को जो रिड्यूस करा इन राइटिंग, उसकी वो सब्सटेंटिव एविडेंस नहीं है, तो यूज कहाँ करेंगे? तो इसके बारे में जो आप देखेंगे तो जब सेशंस ट्रायल या वारंट ट्रायल होती है तो जो चार्ज फ्रेम होता है, जो चार्ज फ्रेम होता है वो उसी स्टेटमेंट के बेसिस पर वहाँ पर उसको यूज किया जा सकता है। In those cases, in in cases of sessions trial और वारंट ट्रायल, वहाँ पर उस चार्ज को, उस, उसको चार्ज फ्रेम करने के लिए यूज कर सकते हैं। वो जो, जो एविडेंस जो लिया गया है, जो कलेक्ट किया गया है, उस एविडेंस को ट्रायल के समय प्रोड्यूस किया जाता है। उसके बाद अब देखेंगे 162 हम जब डिस्कस करेंगे तो देखेंगे कि वहाँ पर उसको कैसे कॉन्ट्राडिक्ट करते हैं। अब यहाँ पर इसमें एक चीज और बता दूँ कि जो ये एनी पर्सन है, ये एनी पर्सन का मतलब 161 में जो एनी पर्सन वर्ड यूज किया गया है, इसका मतलब अक्यूज्ड भी होता है। 161 में जो एनी पर्सन वर्ड यूज किया गया है तो इस एनी पर्सन का मतलब accused, it includes person who may be accused of the crime. अब यहाँ पर एक बात और आती है, bound truly answer all questions. अगर मान लो नहीं दिया, अगर ट्रूली आंसर नहीं किया, रिफ्यूज कर दिया आंसर करने से, तो याद रखो कि जब रिफ्यूज करता है तो कौन सा सेक्शन आईपीसी का लगता है? 179 आईपीसी।
और जब गलत आंसर दे दिया, फॉल्स आंसर दे दिया, तो 193 आईपीसी, ठीक है, ये याद रखना है। अगर उसने रिफ्यूज, उसमें अगर आंसर नहीं किया, कह रहा है ना, इसको 161 कहती है ना बाउंड टू आंसर, वो बाध्य है आंसर करने के लिए, ट्रूली ऑल क्वेश्चंस, सत्य, सत्य क्वेश्चन, ट्रूली सत्यपूर्वक, सत्यता के साथ, सॉरी सत्यता के साथ वो सारे प्रश्नों का हल करना है, उसने सारे प्रश्नों का उत्तर देना है। अगर वो मना कर देता है तो वो 179 आईपीसी में पनिश किया जाएगा। अगर वो गलत आंसर देता है तो 193 आईपीसी, उसके लिए वहां पर 193 आईपीसी में वो he is liable to be punished. लेकिन हाँ, अक्यूज्ड पर्सन साइलेंट रह सकता है। जो अक्यूज्ड पर्सन है वो साइलेंट रह सकता है। वो साइलेंट कहाँ रह सकता है? जहां पर इंक्रिमिनेटिंग क्वेश्चंस हों, जहां पर वैसे क्वेश्चंस हों जो उसको खुद को फंसाने वाले हों, वहां पर वो आपको कहाँ प्रोटेक्शन मिलेगी उसको? आर्टिकल 23 से, आर्टिकल 20 क्लॉज 3, आर्टिकल 20 क्लॉज 3 क्या कहती है? No person accused of any offence shall be compelled to be a witness against himself. No a person accused of any offence shall be compelled to be a witness against himself. तो वैसे क्वेश्चंस में जहां पर इंक्रिमिनेटिंग क्वेश्चंस हैं वहां पर अक्यूज्ड पर्सन क्या कर सकता है? रिफ्यूज कर सकता है, वहां पर साइलेंट रह सकता है या मना कर सकता है आंसर करने से, राइट। अब इसमें हमें आगे देखते हैं, इस पर 161 के ऊपर 162 भी डिस्कस करेंगे। 161 के ऊपर एक दो केस लॉ देख लेते हैं, सो that ये मैं डिटेल में इसलिए डिस्कस कर रहा हूं कि 161, 162 के ऊपर जो भी क्वेश्चंस आए आप उसको सॉल्व कर सकें। ऐसा ना हो कि 161 के ऊपर अगर कोई और क्वेश्चन आता है तो आप ना इसमें, इसमें जो क्वेश्चन आपने केस लॉ याद रखना है 161 के ऊपर, क्योंकि आप कोशिश करें, अगर नहीं याद रहती है तो कोई बात नहीं, अगर रेशियो याद रख सकते हैं तो अच्छी बात है, अगर नहीं याद रहती है तो ठीक है आप रेशियो लिख दें बस। जैसे 161 के ऊपर एक क्वेश्चन जो जज, जजमेंट है वो मैं बता रहा हूँ आपको, Tilkeshwar versus state of Bihar. तो Tilkeshwar versus state of Bihar judgment, इस, इस जजमेंट में क्या कहा गया था वो मैं आपको रीड कर देता हूँ। <clears throat> Tilkeshwar versus state of Bihar में, बिहार की रेशियो में रीड कर देता हूँ। If the investigating officer records only a joint statement, then it would be clearly a contravention of section 161 subsection 3.
कह रहा है अगर ज्वाइंट स्टेटमेंट रिकॉर्ड किया गया है, ये किस बारे में बात करती है? ज्वाइंट स्टेटमेंट के बारे में बात करती है कि अगर ज्वाइंट स्टेटमेंट रिकॉर्ड किया गया है तो उस केस में, ज्वाइंट स्टेटमेंट के केस में वो क्या होगी? कॉन्ट्रावेंशन होगी किसकी? सेक्शन 161 सब सेक्शन 3 की। ज्वाइंट ज्वाइंट स्टेटमेंट अगर रिकॉर्ड की गई है, लेकिन इसमें यह भी कह रहा है, नेक्स्ट लाइन इसकी है, such contravention however will not render these persons incompetent witness और their evidence inadmissible, it can only affect the weight to be attached to their evidence. ऐसा नहीं है कि अगर ये कॉन्ट्रावेंशन है, ज्वाइंट स्टेटमेंट रिकॉर्ड कर ली है पुलिस ने, क्योंकि आपने देखा होगा जब आपने पहले पढ़ा था तो उसमें लिखा गया है ना कि ही शैल मेक, जब आप 161 रीड करेंगे तो वहाँ पर ये कहा गया है he shall make a separate and true record of such statement, means separate and true records. तो यहाँ पर ये सेपरेट रिकॉर्ड्स कहा जा रहा है, लेकिन यहाँ पर अगर मान लो पुलिस ने ज्वाइंट स्टेटमेंट रिकॉर्ड किया है इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर ने, तो वो कॉन्ट्रावेंशन तो है, लेकिन वो कॉन्ट्रावेंशन, अ, उससे जो विटनेस है वो इनकॉम्पिटेंट डिक्लेयर नहीं किया जाएगा, राइट। एक और जजमेंट है इसके ऊपर, वो भी मैं आपको बता देता हूँ, Nandini Satpathy versus PL Dhami, Satpathy versus, मैं जो भी डिस्कस कर रहा हूँ जजमेंट्स वो सुप्रीम कोर्ट की कर रहा हूँ, तो ये बताने की जरूरत नहीं है। अगर हाई कोर्ट की कोई जजमेंट होगी तो मैं बता दूँगा कि ये हाई कोर्ट की जजमेंट है। Nandini Satpathy versus PL Dhami, Dhani, sorry, Dani, sorry, Dani, D A N I, Nandini Satpathy versus PL Dani, Supreme Court की जजमेंट है। इस जजमेंट में ये कहा गया था कि area covered by article 20 clause 3 and section 161 subsection 2 is substantially same, and sections 161(2 is a parliamentary gloss on the constitutional clause. तो आप इतना भी याद रख सकते हैं कि 161(2 is a parliamentary gloss on the substantial clause, right. अब आ जाओ आप सेक्शन 162 के ऊपर। 162 क्या, 162 क्या कहती है? वेरी इंपॉर्टेंट सेक्शन, काफी क्वेश्चंस आते हैं इसके ऊपर एग्जाम में, प्रॉब्लम्स भी आते हैं 162 के ऊपर। तो थोड़ा पहले 162 अंडरस्टैंड कर लेते हैं, फिर हम देखेंगे क्या क्वेश्चन है। 162 सेक्शन 162, 162 क्या कहती है, जो इसमें जो आपने याद रखने हैं, मैंने कहा था आपसे कि कुछ कुछ वर्ड्स याद रखने हैं सो that आप आंसर कर सकें। तो पहला वर्ड है साइंड, जो आपने याद रखना है, signature, not to be signed. पहला वर्ड क्या याद रखना है आपने, नॉट टू बी साइंड, या फ्रेज, ये एक्सप्रेशंस कह लें, जो भी आप कहें। तो ये इससे क्या होगा कि आप इसको लिंक कर पाएंगे। जैसे आप पढ़ते हैं ना सर्कमस्टेंशियल चेन ऑफ सर्कमस्टांसेस, कड़ी जुड़ती है ना, तो वैसे ही जब आप आंसर करेंगे तो अगर आपने बेयर एक्ट के जो इम्पोर्टेंट, जब आप कोई सेक्शन रीड कर रहे हैं तो उनके जो टर्म्स हैं, जो एक्सप्रेशंस हैं, जो वर्ड्स हैं, अगर आपने उनको याद रखा है तो आप वो चेन बना लेंगे और आप आंसर में वो लिख देंगे कि क्या कह रहा है। क्योंकि नेचुरली अगर आपने डायरेक्ट क्वेश्चंस हैं तो आपको बेयर एक्ट के जो प्रोविजंस हैं उनको लिखना होगा आपको, तो आप वो उनकी वो उस जो लेजिस्लेचर ने जैसे इनेक्ट किया है वो भाषा आप नहीं लिख सकते हैं, तो आपने उसको अपनी भाषा में लिखना होगा। तो अपनी लैंग्वेज में लिखने के लिए आपको कुछ टर्म्स याद रहने चाहिए। तो जैसे ये मेरा फॉर्म, मेरा तरीका है, मैं ऐसे करता हूँ। अगर आपको कुछ और तरीका सूट करता है तो आप वो कर सकते हैं, वो आपको जो बेटर लगता हो। तो यहाँ पर जैसे पहला तरीका, पहली बात मैंने आपको बताई कि नॉट टू बी साइंड। तो नॉट टू बी साइंड कहने का मतलब क्या है कि जो भी स्टेटमेंट दी गई है, जो भी स्टेटमेंट पुलिस ऑफिसर को दी गई है in the course of investigation, naturally if reduced to be writing, उसको राइटिंग में लिखा गया है, तो उसको साइन किया जाना जरूरी नहीं है, उसको साइन नहीं किया जाएगा, not to be signed, right. तो यहाँ पर ये वर्ड सैल यूज किया गया है, इसलिए इस कहने का मतलब है कि पुलिस ऑफिसर सिग्नेचर नहीं लेगी उसमें, उससे। और इसके बाद ये जो उसके बाद नेक्स्ट लाइन जो इंपॉर्टेंट है वो ये कहा, ये कहा जा रहा है कि साइन के बाद use, not to be used, sign भी नहीं होगा, ये भी नो है, ये भी नो है, दोनों में ही नो है। 162 में साइन भी नहीं होगा और उसका यूज भी नहीं होगा। यूज कहाँ नहीं होगा? तो यूज नहीं होगा उसका इंक्वायरी में, ट्रायल में। ये इन्वेस्टिगेशन के दौरान ये जो स्टेटमेंट्स रिकॉर्ड की गई हैं, अब ये 162 क्या कहती है कि अब ये statement, no such statement or record or any part of such statement or record can be used for any purpose at any inquiry or trial in respect of any investi-, offense under investigation at the time when statements are made. कहने का मतलब है कि वहां पर उसको इंक्वायरी या ट्रायल में यूज नहीं करेंगे। अब यहाँ पर आप ये समझो इसको कि इसकी एविडेंशियरी वैल्यू की जब हम बात कर रहे हैं, पुलिस स्टेट, पुलिस को जो स्टेटमेंट दी गई है ड्यूरिंग इन्वेस्टिगेशन, तो ये क्या होती है? ये स्टेटमेंट ना तो ओथ के ऊपर ली जाती है, ना तो ओथ के ऊपर ली जाती है, nor is it tested by cross examination, nor is it tested by cross examination. ना तो ओथ पर ली जाती है स्टेटमेंट जो evidence neither given on oath nor tested by cross examination, तो ये स्टेटमेंट क्या होती है? सब्सटेंटिव Evidence नहीं होती है। ये जो Evidence दी गई है ये सब्सटेंटिव Evidence नहीं होती है। लेकिन इसमें जो जजमेंट है सुप्रीम कोर्ट की, ये, ये ठीक है, ये सब्सटेंटिव Evidence नहीं होती है, क्लियर है यहाँ तक, आपने सेक्शन 162 समझ लिया। अब यहाँ पर ये जो सुप्रीम कोर्ट की एक जजमेंट है, दीपक भाई Jagdish Chandra Patel versus state of Gujarat, 2019 की जजमेंट है ये सुप्रीम कोर्ट की। इस जजमेंट में सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा था कि जो बार है, जो 162 का बार है, it operates only from the beginning of the investigation till the termination of a same. If a statement is made before the commencement of investigation, then in such case bar of section 162 will not be attracted. Very important point. क्योंकि ये स्टेटमेंट कौन सी हुई, जो ड्यूरिंग इन्वेस्टिगेशन जो रिकॉर्ड की गई, लेकिन अगर कोई statement before the commencement of evidence investigation record की जाती है, before the commencement of investigation, investigation शुरू होने से पहले, तो वैसे केसेस में जो 162 का बार है वो अट्रैक्ट नहीं होता है। तो ब-, ये आप याद रख सकते हैं इसको आंसर के लिए। अब यहाँ पर जो स्टेटमेंट वर्ड है, वो स्टेटमेंट वर्ड कहने का मतलब क्या है? स्टेटमेंट वर्ड कहने का मतलब है कि जो भी स्टेटमेंट दिए गए हैं इन्वेस्टिगेशन के दौरान, कोई सिंगल स्टेटमेंट की बात यहाँ पर नहीं की जा रही है। यहाँ पर ये किसी भी स्टेटमेंट की बात की जा रही है, सारे स्टेटमेंट की बात की जा रही है जो कि दी गई है ड्यूरिंग इन्वेस्टिगेशन, राइट। अब यहाँ पर देखो, ये कहता है कि 161(3 में, 161(3 में रिकॉर्ड हुई थी, तो 161(3 में और 162 में जो ये बात की जा रही है, कहने का मतलब है कि अब वो जो है स्टेटमेंट्स जो हैं वो क्या हैं, स्टेटमेंट्स इनएडमिसिबल हैं। आपने ये याद रखना है, very important point, statements inadmissible in evidence, statements inadmissible in evidence and also immaterial, and also immaterial. तो ये इनएडमिसिबल और इमैटेरियल आपने वर्ड याद रखना है। तो ये इनएडमिसिबल है, ये इमैटेरियल है, चाहे वो whether such amount to, whether such statement amounts to confession और एडमिशंस, राइट। मैं आपको आंसर इसलिए इस तरह करा रहा हूँ क्योंकि आप Mains में इसको आपको आंसर कर सकें। प्री में आसान होता है, प्री में क्या है कि आपने आंसर, आपके पास चॉइस होती है, उन चॉइस में से आपने आंसर करना होता है, तो नेचुरली आप उसको आंसर को कर सकते हैं, आसान होता है आपके लिए। लेकिन जब आप लेकिन जब आप वैसे आप आंसर लिखते हैं तो वहाँ पर आपको वो टर्म्स, वो फ्रेजेस, वो एक्सप्रेशंस, वो केस लॉ वो आपके पास होने चाहिए, तभी आप उसको आंसर कर सकते हैं, राइट। अब आ जाओ एक्सप्लेनेशन के ऊपर, जो कि बड़ा इंपॉर्टेंट है 162 का। Now come to explanation of 162। Now come to explanation. Explanation is very important. Explanation क्या कहती है? Omission to state a facts or circumstances in the statement refer to section 161 2 subsection 1 may amount to contradiction. अब ये ओमिशन और कॉन्ट्राडिक्शन, ये बड़ी, ये टर्म बड़ा यूज होता है। तो इसमें मैं आपको एक बात बता दूँ कि every omission is not contradiction. Every omission is not contradiction. Every omission is not contradiction. इसको समझना कैसे होता है, ओमिशन और कॉन्ट्राडिक्शन को थोड़ा समझना। मैं एक एग्जांपल देता हूँ। जैसे मान लो कोई आई विटनेस है किसी इंसिडेंट का, ठीक है, और वो घटना रात को हुई है। जब उसने पुलिस ऑफिसर के सामने स्टेटमेंट दी, जब वो पुलिस ऑफिसर के सामने उसने स्टेटमेंट दी, उस घटना के बारे में बताया, तो नेचुरली जब रात को घटना हुई है तो उसने उस वक्त उस क्या रोशनी थी, क्या सोर्स ऑफ लाइट था, उसके बारे में उसने कोई बात नहीं की। लेकिन जब वो कोर्ट में आता है, तो जब वो कोर्ट में अपनी स्टेटमेंट रिकॉर्ड कराता है, तो वहाँ पर वो ये बात कहता है कि उसने उस इंसिडेंट को स्ट्रीट लाइट में देखा था। अब ये देखो, ये ओमिशन है, ये ओमिशन है जो कि वहाँ पर उसने, वहाँ पर जो आई विटनेस ने जब स्टेटमेंट दी पुलिस के सामने, तो पुलिस के सामने उसने ये नहीं बताया कि घटना को उसने जो देखा था वो कौन सी, उसमें सोर्स ऑफ लाइट क्या थी। लेकिन जब वो कोर्ट में स्टेटमेंट दे रहा है तो वो कहता है कि he has seen the incident in street light. तो this omission would amount to contradiction because that would have been the natural way to narrate an incident that happened at night. जब वो रात में हुई किसी घटना के बारे में बता रहा है तो नेचुरली वहाँ पर उसको ये बताना चाहिए था। तो ऐसे जो ओमिशंस हैं वो कॉन्ट्राडिक्शन हो जाएँगे। कहने का मतलब है यहाँ पर ये कहता है 160, इसको डिटेल में डिस्कस करेंगे किसी और लेक्चर में, लेकिन यहाँ पर ये कहने का मतलब है कि जो ओमिशंस हैं, जो एक्सप्लेनेशन है, ये बाद में ऐड किया गया था। तो इसमें ये कहता है कि omission to state of facts और circumstances in the statement refer to section 162(1) may amount to contradiction.
वहाँ पर उसको ये कॉन्ट्राडिक्शन हो सकता, वहाँ पर वो अमाउंट टू कॉन्ट्राडिक्शन। अब ये कॉन्ट्राडिक्शन की बात यहाँ बार-बार क्यों की जा रही है, तो इसको समझने के लिए हमें प्रोविजो समझना होगा इसको, और इसी में इस क्वेश्चन का आंसर भी है। जो क्वेश्चन दो टू थाउजेंड ट्वेल्व का Mains का जो क्वेश्चन है उसका आंसर भी इसी में है, प्रोविजो में है। एविडेंशियरी वैल्यू की बात की जा रही है। तो अब, अब आप समझोगे, अब मैं इसका आंसर कर रहा हूं कि statement made by accused under what circumstances before police officer can be used in evidence. अब यहां से अगर आपने क्वेश्चन आता है तो नेचुरली आपने इस, इस प्रोविजो के ऊपर फोकस करना है। तो प्रोविजो जो सेक्शन 161 का प्रोविजो है, 162(1 का, वो प्रोविजो क्या करता है, वो प्रोविजो बताता है कि इस स्टेटमेंट को कैसे यूज कर सकते हो आप। तो ये यहाँ पर आपने ये वर्ड याद रखो, ये फ्रेज याद रखना है, लिमिटेड पर्पस। ये जो ये है, ये वन, ये जो स्टेटमेंट्स हैं इसका यूज कैसे कर सकते हैं आप, लिमिटेड पर्पस से के लिए कर सकते हैं। अब मान लो विटनेस को कॉल किया गया एज अ प्रोसिक्यूशन विटनेस, ठीक है, और स्टेटमेंट्स, अब देखो यहाँ पर दो दो समझना है इसको, एक स्टेटमेंट जो पुलिस के सामने दी गई है और दूसरी स्टेटमेंट जो कोर्ट्स के, कोर्ट के सामने दी जाएगी। एक ही पर्सन है, एक पर्सन है एक्स, वही बता रहा है कि उसने एक शूटिंग को देखा है, एक, एक मर्डर को उसने देखा है, वहाँ पर किसके पास गन थी, कुल्हाड़ी थी, क्या था। अब मान लो कि वो कहता है पुलिस को कि उसने बंदूक से मारा, यहाँ आकर कह देता है कि वो उसने एक्स से मारा, तो ये दो अलग-अलग स्टेटमेंट हो गई। अब अगर मान लो वहाँ पर वो कहता है कि उसने देखा था ए, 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 उसने देखा था ए को बी को मारते हुए और डी को चिल्लाते हुए, अब यहाँ कह रहा है कि सी को चिल्लाते हुए देखा था, ऐसे कोई स्टेटमेंट में हो सकती है। या फिर ऐसा हो सकता है कि जैसे कि मान लो उसने कुछ भी, इस तरह के कई सारे केसेस हो सकते हैं। तो मैं एक एग्जांपल दे रहा हूं आपको, कहने का मतलब है कि अगर वहाँ पर जो दो स्टेटमेंट्स दी जा रही हैं, एक, एक विटनेस को बुलाया गया, उसको एज अ प्रोसिक्यूशन विटनेस, और उसने स्टेटमेंट रिकॉर्ड करनी है इन राइटिंग, तो वहाँ पर उस स्टेटमेंट को, जो स्टेटमेंट है उसको कॉन्ट्राडिक्ट किया जा सकता है in the manner provided by section 145 of Evidence Act. ये जो मैं बताना चाह रहा हूँ वो ये है कि 145 एविडेंस एक्ट को इंडियन Evidence एक्ट के अकॉर्डिंग उसको कॉन्ट्राडिक्ट किया जा सकता है, जो स्टेटमेंट वहां पर रिकॉर्ड की गई है। जो, जो लिमिटेड पर्पस के लिए मैं कह रहा हूं वो लिमिटेड पर्पस यही है कि वहां पर उसको यूज किया जा सकता है by the accused and with the permission of the court by the prosecution to contradict such witness in the manner section under section 145. 145 Evidence Act को जब आप पढ़ेंगे तो कहने का मतलब है कि जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो प्रोविजो के, प्रोविजो को अट्रैक्ट करने के लिए वो क्या-क्या हो गए। आप ऐसे मैं आपको एक एक पॉइंट के समझा देता हूँ। पहला है कि Witness must have been called by the prosecution, prosecution witness की तरह वो आया है। Witness must have made a statement before police officer. Next point है आपने कि such statements must have been reduced into writing and such statements must have been proved. तो वैसे स्टेटमेंट्स को, जो स्टेटमेंट्स हैं, it may be used by the accused and with the permission of the court by the prosecution to contradict such witness in the manner provided by section 145 of Evidence Act, right? और ये जो सेक्शन है, ये यूज ऑफ, इसमें हाँ एक चीज याद रखना है इसमें यहाँ पर कि 162 में ये कहती है कि जो स्टेटमेंट दी गई है पुलिस को ड्यूरिंग इन्वेस्टिगेशन, इसको for the purpose of corroboration use नहीं करेंगे। ये प्री में भी कंफ्यूजन कर देता है कई बार ये question. Not for the purpose of corroboration, only for the purpose of contradiction, only for the purpose of contradiction, not for the purpose of corroboration. तो हाँ, लेकिन 162 के जो प्रोविजंस हैं ये कहाँ अप्लाई नहीं होते हैं, तो ये सेक्शन 27 और 32 जो एविडेंस एक्ट का है वहाँ पर ये अप्लाई नहीं होता है, वो उस does not affect the provisions of section 27 and one thirty, sorry 32 subsection 1, right. अब यहाँ पर इसमें ऐसा इसलिए किया गया है, ये जो 145 और ये प्रोविजंस हैं इसकी बात इसलिए की जा रही है कॉन्ट्राडिक्शन की, क्योंकि पुलिस के सामने जो स्टेटमेंट दी गई है वो उसके ऊपर बिलीव नहीं किया जा सकता है कि वहाँ पर जो स्टेटमेंट ली गई है वो करेक्टली रिकॉर्ड किया गया है, वहाँ पर उसको टॉर्चर नहीं किया गया है। कई सारी सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट्स भी हैं इस पॉइंट के ऊपर जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि वो वहाँ पर टॉर्चर हो सकती है और उस टॉर्चर की वजह से वहाँ पर वो स्टेटमेंट प्रॉपरली रिकॉर्ड नहीं किया जा सकता है। मैं आपको एक जजमेंट बताता हूँ, मैं आपको दागदू की एक जजमेंट थी, हाँ ये Dagdu versus state of Maharashtra. ये कहता है कि if confession to police were allowed to be proved in evidence, police would torture accused in order to force him to confess a crime which he might not have committed. तो कहने का मतलब है कि वो वहाँ पर जो पुलिस ऑफिसर को स्टेटमेंट दी जा रही है वहाँ पर उसमें वैसे स्टेटमेंट्स के ऊपर अगर उसको सब्सटेंटिव एविडेंस माना जाएगा तो उससे दिक्कत आएगी। वो इसलिए कहा गया है कि स्टेटमेंट जो रिकॉर्ड की गई है अंडर सेक्शन 161 ऑफ सीआरपीसी वो एडमिसिबल नहीं होगी एविडेंस में, राइट। तो ये था आपका इस क्वेश्चन का आंसर, सेक्शन 160, 161, 162 से रिलेटेड था ये फर्स्ट क्वेश्चन।
इसमें आपको इसका एक और पार्ट है जो कि सेक्शन 27 से रिलेटेड है, तो मैं उसको, जो सेकेंड पार्ट है इसका वो सेक्शन 27 से रिलेटेड है, तो मैं उसको यहाँ पर अभी डिस्कस नहीं कर रहा हूँ। एक, एक, एक वीडियो मैंने सेक्शन 27 के ऊपर एक लेक्चर है जो कि उसको, उसको आप सुन सकते हैं, तो उससे आप आंसर को लिख सकते हैं। सेक्शन 27 के ऊपर वो पूरी वीडियो है 20-25 मिनट्स की। जो सेकेंड पार्ट है क्वेश्चन का, फर्स्ट क्वेश्चन का, वो उसके ऊपर ही है। मैं आंसर बता देता हूँ कि जो इसमें जो सेक्शन 27 के ऊपर Evidence Act के ऊपर जो क्वेश्चन है उसकी आंसर वही है कि वो उसी एक्सटेंट तक रेलिवेंट है इंफॉर्मेशन गिवन बाय अक्यूज्ड, जिस, जो कि वो उसने मर्डर वेपन के बारे में, अ, बताया है। व्हाट कहने का मतलब है कि मैं इसको एक लाइन में इसको आंसर कर देता हूं मैं आपको कि information given by accused is relevant as to the extent of what he did to murder weapon, not what he did with murder weapon. उसने वेपन का क्या किया है ये इंपॉर्टेंट है, उसने वेपन से क्या किया है ये इंपॉर्टेंट नहीं है, ये रेलिवेंट नहीं है। वेपन का क्या किया है, उसको कहाँ से खरीदा है, उसको कहाँ छिपाया है, उसको कहाँ फेंका है, वेपन का क्या किया है, right. Place of hiding, place of hiding important है सेक्शन 27 के लिए, सेक्शन 27 Evidence Act के लिए, डिस्क्लोजर Evidence, रिकवरी Evidence जो है, ठीक है। उसने उससे, उस, उस वेपन से किया क्या है, उसने उससे मारा है या गोली मारी है नहीं मारी है, वो अलग बात है। उसके लिए direct evidence, circumstantial evidence, chain of circumstances जब जुड़ेगी तो वहां पर फिर उससे डिसाइड होगा कि वो क्या है। उसके ऊपर डिटेल डिस्कशन है, आप उस वीडियो को देख सकते हैं, तो आपको उससे उसके ऊपर क्लैरिटी आ जाएगी। First question, second first question के पार्ट बी के ऊपर। Now come to second question of, second question कहती है, सेकेंड क्वेश्चन पर आ जाओ, नहीं क्वेश्चन वन का बी, सॉरी पहले क्वेश्चन वन का बी कर लेते हैं, ठीक है। क्वेश्चन वन का बी, क्वेश्चन वन बी, ये बी में कहता है ए एक विटनेस है, ठीक है, इसको पूछा जाता है कि क्या उसको सर्विस से डिसमिस किया गया है फॉर डिसऑनेस्टी, क्या उसकी डिसमिसल जो हुई है सर्विस से वो डिसऑनेस्टी की वजह से हुई है। ये ए क्या है यहाँ पर, ये विटनेस है, ठीक है। वो कहता है कि नहीं, नो।
डिसऑनेस्टी की वजह से नहीं हुई है। अब कह रहा है कि एविडेंस ऑफर किया जाता है to show that he was dismissed for dishonesty, is this evidence admissible? Question समझ लें, फिर आंसर करेंगे इसको। क्वेश्चन ये कह रहा है, पूछा उससे गया है एक विटनेस से कि whether he was dismissed from service for dishonesty. आपके सामने क्वेश्चन बैंक है, आप आंसर देख सकते हैं उससे। तो वहां पर उसने वो कहता है कि नहीं। तो अब यहाँ पर इस बात को प्रूफ करने के लिए कि हाँ उसको सर्विस से ऑफ डिसमिस किया गया है डिसऑनेस्टी के लिए, क्या ये एडमिसिबल है? तो आंसर is no, ये एडमिसिबल नहीं है, ये एविडेंस एडमिसिबल नहीं है। अब उस क्यों नहीं है, इसका आंसर कहाँ मिलेगा? इसका आंसर मिलेगा सेक्शन 143 Evidence एक्ट में। और जो ये, ये क्वेश्चन जो है ये सेम क्वेश्चन है इलस्ट्रेशन बी का। ये क्वेश्चन कहाँ से आपको मिला है? इलस्ट्रेशन बी से। तो इस क्वेश्चन का आंसर कहाँ है? सेक्शन 153 Evidence एक्ट में, इलस्ट्रेशन बी में। देखो इसको मैं समझा देता हूं आपको थोड़ा सा क्या कहता है ये। ये, ये कहती है जो सेक्शन 153 की जब हम बात करते हैं कि जब कोई भी विटनेस है उसको कोई क्वेश्चन किया गया है और उसने कोई उस क्वेश्चन का आंसर किया है, तो उत-, वो जो क्वेश्चन उससे पूछे जाएंगे वो क्वेश्चन, कहने का मतलब है कि मैं दोबारा से इसको पहले मैं रीड करता हूँ, पहले मैं सेक्शन 153 को रीड कर देता हूँ, फिर मैं, फिर मैं इसको बताता हूँ आपको, फिर मैं एक्सप्लेन करता हूँ, तो उससे ज़्यादा क्लैरिटी आएगी। Just hold on, just hold on, मैं थोड़ी अपनी चाय ले रहा हूँ। Just, just hold on, just wait for a second.
देखो इसमें कहने का मतलब ये है कि अगर मान लो विटनेस से कोई ऐसे क्वेश्चंस कई सारे पूछे जाते हैं और वैसे क्वेश्चंस को अगर वो आंसर, अगर मान लो उससे क्रॉस एग्जामिनेशन में आपको पता है कई क्वेश्चंस किए जा सकते हैं, अगर वैसे क्वेश्चंस अगर मान लो उसको पूछा गया कि डिसऑनेस्टी के लिए आपको किया गया था, डिसमिस किया गया था, वो कहता है कि नहीं, अब वहाँ पर अब वो कहते, अब दूसरी पार्टी कहती है कि नहीं हम एविडेंस देंगे कि आपको डिसऑनेस्टी के लिए आपको डिसमिस किया गया था। अब यहाँ पर उसके कैरेक्टर को इंजरी, इंजरी, इंजर्ड करना है, जो पर्पस है वो ये है कि उसको इम्पीच करना है। तो वहाँ पर आप वैसे केसेस में अगर ये अलाउ कर दी जाती है कि जितने भी ऐसे क्वेश्चंस होते हैं, जितने भी ऐसे आंसर्स होते हैं, इनके लिए एविडेंस दे दी जाए, इनके लिए एविडेंस अलाउ किया जाए, तो अननेचुरली ट्रायल क्या होगी, प्रोलॉन्ग हो जाएगी, डिले हो जाएगी ट्रायल, जो कि पर्पस नहीं है। तो कहने का मतलब है कि जो ऐसे क्वेश्चंस हैं जहाँ पर कि विटनेस को ऐसा कुछ पूछा जा रहा है जो कि जो, जो forsaking his credit by injuring his character, मतलब आपने ये वर्ड याद रखना है, ये फ्रेज आपने याद रखना है जो मैंने आपको एक्ट, बेयर एक्ट से निकाले हैं, forsaking his credit by injuring his character, by shaking his credit, sorry, forsaking his credit by injuring his character. तो no evidence shall be given to contradict him. वहाँ वर्ड आप देखो क्या यूज किया गया, शैल यूज किया गया है, मतलब कोई एविडेंस उसको कॉन्ट्राडिक्ट करने के लिए यूज नहीं किया जाएगा। हाँ ये जरूर है कि afterwards he may be charged with the perjury. अगर मान लो कि वैसे आंसर्स, अगर फॉल्स एविडेंस उसने दिया है ऐसा पता लगता है तो, राइट, तो क्या, लेकिन इसकी दो एक्सेप्शन है 153 की, वो भी आप याद रख लो। इस, इसकी पूरी इलस्ट्रेशंस देख लेना। ये जो क्वेश्चन है ये आपके इलस्ट्रेशन बी के ऊपर है जिसमें आंसर है आपका कि इट इज नॉट एडमिसिबल। इसमें दो एक्सेप्शंस है 153 में। अगर उसने अपनी प्रीवियस कन्विक्शन के बारे में झूठ बोला है, वो प्रीवियसली किसी केस में कन्विक्ट था और उसने यहाँ पर झूठ बोला कि नहीं उसने कुछ कन्विक्शन नहीं हुई थी, तो वहाँ पर evidence may be given of his previous conviction by giving the certified copy of order of the court कि उसको, उसके अगेंस्ट कन्विक्शन हुई थी, उसको किसी ऑफेंस में उसको कन्विक्ट किया गया था किसी अपराध के लिए। और दूसरा है इम्पार्शियलिटी, इसकी एक्सेप्शन में कि अगर मान लो कि अगर वो इम्पार्शियल है या नहीं, उसके, उसके लिए कोई क्वेश्चन, मान लो कि अगर किसी को क्वेश्चन पूछा गया है कि उसको उसकी फैमिली से कोई झगड़ा है, कोई, कोई और वहाँ पर, वहाँ पर वो डिनाई कर जाता है उस चीज को, तो वहाँ पर उसकी इम्पार्शियलिटी को, अ, चेक कर, इम्पीच करने के लिए एविडेंस दिया जा सकता है। Evidence may be given to impeach his impartiality. तो कहने का मतलब है कि इसके दो एक्सेप्शन हैं 153 के। First exception is, uh, previous conviction and second conviction, second is impartiality. तो ये दोनों ही आपने याद रखने हैं। और 153 क्या कह रही है वो आपको याद रखना है कि फॉर, उम, um, for shaking his credit by injuring his character. No evidence shall be given to contradict him. कोई भी एविडेंस नहीं दिया जाएगा उसको कॉन्ट्राडिक्ट करने के लिए। नेचुरली, क्योंकि अगर मान लो अगर वैसे अलाउ कर दिया जाएगा तो, तो फिर से वो केस चलता रहेगा, प्रोलॉन्ग होता रहेगा। हाँ, लेकिन यहाँ पर ये, ये एक चीज और याद रखना है इस, इसमें 153 के ऊपर कि ये जो 153 का रूल है ये अप्लाई होता है उसके ऊपर भी, क्या कहते हो, होस्टाइल विटनेस के ऊपर भी। अगर कोई होस्टाइल विटनेस है तो वहाँ पर भी अप्लाई होता है ये, राइट। तो no contradiction is allowed. Answer था आपका क्वेश्चन वन बी का। अब आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। नेक्स्ट क्वेश्चन है question two A. Question two A कहती है, क्वेश्चन टू ए आपका बात कर रहा है किसके बारे में? Question two A, question two A बात करती है rule of evidence are in general the civil and criminal, the, uh, the civil and criminal proceeding, give the exception if any. क्या कहते हैं? <clears throat> Rule of evidence are in general the civil and criminal proceeding. पता है आपको दोनों में अप्लाई होता है rule of evidence. Civil civil proceedings में भी अप्लाई होता है, क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स में भी अप्लाई होता है। तो यहाँ पर कह रहा है कि अब बताइए उसके बारे में, अगर कोई एक्सेप्शन है तो उसके बारे में बताइए, राइट। तो सबसे पहले मैं इसको बता दूँ थोड़ा सा आपको, एविडेंस कहने का मतलब क्या होता है। जब आप एविडेंस की बात करते हैं तो रेलिवेंट फैक्ट्स की बात करते हैं, जो फैक्ट्स इन इशू है उसकी बात करते हैं, जो कोर्ट्स के सामने लाया जाता है, राइट। तो यहाँ पर जज एक्यूज को क्वेश्चन कर सकते हैं, जो आंसर है वो भी यूज होता है एविडेंस में उसके अगेंस्ट। कोई डेमनर है विटनेस का, वो भी कोर्ट लेती है इनटू कंसिडरेशन। जो स्टेटमेंट्स हैं विटनेसेस के, जो डॉक्यूमेंट्स प्रोड्यूस किए गए हैं उनको भी लिया जाता है। तो अब इसमें चलते हैं एक एक पॉइंट के ऊपर मैं आपको बताता हूँ तो आप क्लैरिटी आएगी आपको। फर्स्ट पॉइंट में देखते हैं प्रूफ के बारे में। प्रूफ कहने का मतलब है सिविल और क्रिमिनल केसेस दोनों में। तो सिविल केसेस में क्या होता है, जो सिविल केसेस है उसमें आपने याद रखना है एग्जाम के लिए आंसर, ऐसे क्वेश्चंस को आंसर करने के लिए, mere preponderance of probability is sufficient basis of decision. Mere preponderance of probability is sufficient basis of decision. लेकिन इन क्रिमिनल केस क्या होता है, much higher degree of proof is needed. किसी व्यक्ति को, किसी अक्यूज्ड को अगर कन्विक्ट किया जाता है तो नेचुरली कोर्ट क्या कहती है, prosecution has to prove, rule of evidence क्या कहता है, prosecution has to prove this case beyond reasonable doubt. Higher degree of proof चाहिए, लेकिन सिविल केसेस में चाहिए उतना हायर डिग्री का प्रूफ नहीं चाहिए। सिविल केसेस में mere preponderance of probability, uh, sufficient होती है। Uh, standard of proof applies in all civil cases. Civil cases में क्या हो गया आपका, standard of proof applies in, uh, all civil cases. Criminal cases में हाई डिग्री ऑफ प्रूफ चाहिए, बियॉन्ड रीजनेबल डाउट उसको प्रूफ करना होगा। जो प्रिजम्पशन ऑफ इनोसेंस है, नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर आते हैं, प्रिजम्पशन ऑफ इनोसेंस। ये प्रूफ के बारे में था जो फर्स्ट पॉइंट था। आप ऐसे पॉइंट्स याद रखते हैं तो आप उसको एक्सप्लेन कर सकेंगे। क्रिमिनल केसेस में क्या प्रिजम्पशन है, accused is innocent until the contrary is established. अब वो निर्दोष है जब तक कि वो दोषी पाया नहीं जाता। तो यहाँ पर greatest possible care should be taken by the court in convicting the accused. Mere suspicion, howsoever strong, however strong, cannot take place the evidence. Suspicion के आधार पर नहीं हो सकता है, लेकिन सिविल केसेस में ऐसा नहीं है। सिविल केसेस में ऐसा नहीं है। आप अगर सेक्शन 52 को देखें, सेक्शन 52 और 53 को देखें अगर, अ, Evidence एक्ट के सेक्शन 52 और 53 को, तो 52 में क्या कहता है आपका, कैरेक्टर क्या है, कैरेक्टर के बारे में बात करती है सेक्शन 52। तो कैरेक्टर क्या कहती है, इररेलिवेंट है, कैरेक्टर इररेलिवेंट। लेकिन सेक्शन 53 जब क्रिमिनल केसेस की बात होती है तो वहाँ पर क्या कहते हैं, जो प्रीवियस गुड कैरेक्टर है, जो प्रीवियस गुड कैरेक्टर है वो क्या है, रेलिवेंट है। तो सिविल केसेस में evidence of character generally inadmissible है, जनरली इनएडमिसिबल है unless the character is of a substance in issue. अगर आप इसके सेक्शन 52, 53 को देखते हैं और 54, 55, तो वहाँ पर आपको ये पता लगेगा कि जो कैरेक्टर है, evidence of character in civil cases is generally inadmissible unless the character is of substance in issue.
But under section one fifty sorry under section 53 जो है क्रिमिनल के, इन क्रिमिनल केसेस की जब बात की जा रही है तो वहाँ पर आपने देखा था कि जो प्रीवियस गुड कैरेक्टर्स हैं वो क्या है, रेलिवेंट है। सिविल केसेस में रूल ऑफ Evidence को रिलैक्स किया जा सकता है by the consent of the parties, but criminal cases में नहीं किया जा सकता। नेक्स्ट जो पॉइंट आपने याद रखना है वो है कंसेंट का। तो सिविल केसेस में रूल ऑफ Evidence को रिलैक्स किया जा सकता है by the consent of parties, but it can't be in criminal case. अब एडमिशन के बारे में भी आ सकते हो। Admission section 23 Evidence Act जो है आपका, वो उसकी उसकी एप्लीकेशन है only in civil cases, not extended to criminal cases. और उसके बाद फिर जब सेक्शन 24 से ट्वेंटी थर्टी, 24 से 30 जब आप देखते हैं कन्फेशंस के, तो वहाँ पर क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स में वो अप्लाई होती है। तो स्टेटमेंट्स, लेकिन 18 से 21 तक जब आप देख रहे हैं तो सेक्शन 18 से हाँ आगे तक, वहाँ तक 30 तक है आपका वो एडमिशन और कन्फेशन का, है ना। तो वहाँ पर वो जनरली क्या है, जनरली जो एडमिशन्स हैं वो मोर कॉम्प्रिहेंसिव है और ये it includes confession also and it is applicable in both civil and criminal cases. Admission, इसको एक लाइन में अगर आप याद रखना चाहें तो आप ऐसे याद रख सकते हैं कि admission is more comprehensive, it includes, it includes confession also and it is applicable to both civil and criminal cases, whereas confession is only a species of admission and it is confined to criminal cases only, right? तो इस तरह से आप ये क्वेश्चन आंसर कर सकते हैं कि जो ये क्वेश्चन था आपका question number 2, rule of evidence are in general the civil and criminal proceedings, give the exception if any, right. तो इसमें आप प्रूफ को डिस्कस कर सकते हैं, प्रिजम्पशन ऑफ इनोसेंस को डिस्कस कर सकते हैं, 152, 53 में जो कैरेक्टर्स हैं उसके बारे में बात कर सकते हैं, एडमिशन एंड कन्फेशन के बारे में बात कर सकते हैं। तो इससे आपका ये क्लियर हो जाएगा क्वेश्चन। अब आ जाते हैं क्वेश्चन टू बी के ऊपर। तो क्वेश्चन टू बी मैं डिस्कस नहीं कर रहा हूँ, ये रेस जेस्टे के ऊपर है, सेक्शन 6 के ऊपर है और सेक्शन 6 की मैंने डिटेल में वीडियो बनाई है, आप उसको देख सकते हैं रेस जेस्टे की उस वीडियो को, तो आपको उस क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा क्वेश्चन नंबर टू बी का, राइट। अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर थ्री ए के ऊपर। तो क्वेश्चन नंबर थ्री ए भी मैं डिस्कस नहीं कर रहा हूं क्योंकि question number three A section 315 CrPC के ऊपर है और इसको भी मैंने डिटेल में डिस्कस किया है एक सेपरेट वीडियो में, तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं। सेक्शन 315 Evidence Act पूरी, उसमें मैंने सारे केस लॉ भी डिस्कस किए हैं। सेक्शन 53 को, सेक्शन 315 सीआरपीसी को Mains पॉइंट ऑफ व्यू से ही मैंने डिस्कस किया है, तो नेचुरली वहाँ पर आपको उसका आंसर मिल जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर थ्री ए भी मैं डिस्कस नहीं कर रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर थ्री बी पर आ जाओ। क्वेश्चन नंबर थ्री बी प्रॉब्लम है, आप उस प्रॉब्लम को रीड कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर थ्री बी के वो प्रॉब्लम मैं एक्चुअली रीड नहीं कर रहा हूँ कि आपके, आप क्वेश्चन बैंक से रीड करो उसको, क्योंकि ये काफ़ी लेंदी है, काफ़ी बड़ा है, more, more than almost one page का ये है। तो आप इसको देखो, मैं आंसर बता देता हूँ इसमें क्वेश्चन थ्री बी का। ये, ये जो प्रॉब्लम है इसमें इसका जो आंसर है ये अभी जो हमने डिस्कस किया 161, 162 उसके ऊपर बेस्ड है। और इसमें एक दो पॉइंट जो और कवर हो रहे हैं वो हो रहा है सेक्शन 32 का। सेक्शन 32 जो अभी हमने 161, 162 जो हमने डिस्कस किया 145 ऑफ Evidence एक्ट, उसी के ऊपर ये प्रॉब्लम बेस्ड है। जो एक दो बातें और इसमें है वो मैं आपको बता देता हूँ कि एक डाइंग डिक्लेरेशन के बारे में बात की जा रही है वन सेक्शन 32 में, और उसके बाद एफआईआर के बारे में बात की जा रही है। तो एफआईआर कहने का मतलब है कि एफआईआर सब्सटेंटिव Evidence होगा जहां पर वो डाइंग डिक्लेरेशन है। ये Machhi Singh versus state of Punjab की जजमेंट में ये कहा गया है। डाइंग डिक्लेरेशन रिकॉर्डेड, तो वहां पर वो, वो, वो यहाँ पर अप्लाई कर लेंगे आप Machhi Singh versus state of Punjab की कि FIR is also a substantive evidence when it is dying declaration. और एक पॉइंट आप यूज कर सकते हैं इसे, इसमें सेक्शन 25 को यूज कर सकते हैं, उसकी भी एप्लीकेशन हो जाएगी Evidence एक्ट की, जिस जो कि ये कहती है कि confession can be used as a, as a substantive evidence without being formally proved. तो इसके बेसिस पर आप इसको आंसर कर सकते हो। बाकी 160, ये जो प्रॉब्लम है 161, 162, 145 की एप्लीकेशन के ऊपर है, ठीक है। क्योंकि आपको पता है कि एफआईआर भी सब्सटेंटिव Evidence नहीं है, राइट। अब आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। Question number 4, yes this question is important. Question number 4 क्या कहती है? क्वेश्चन नंबर 4 क्या कहती है? क्वेश्चन नंबर 4 है, can a police officer refuse to register FIR on ground that said police station does not have territorial jurisdiction over place of crime? Zero FIR के बारे में बात की जा रही है। किसके बारे में बात की जा रही है? जीरो एफआईआर के बारे में। ये जो क्वेश्चन है ये जीरो एफआईआर के बारे में पूछा जा रहा है कि क्या पुलिस ऑफिसर रिफ्यूज कर सकती है एफआईआर रजिस्टर करने से on ground that police station does not have territorial jurisdiction over place of crime. अब देखो ये क्वेश्चन क्या है, आसान है। आसान इसलिए है क्योंकि इस क्वेश्चन में ज्यादा आपने कुछ ऐसा है नहीं इतना कि आ, सम, इसमें समस्या हो। ये सिंपली ये कह रही है कि क्या वो मना कर सकती है, पुलिस मना कर सकती है कि अगर वहाँ पर उसकी जुडिक्शन नहीं है इसलिए हम एफआईआर लॉन्च नहीं करेंगे। तो इसका आंसर मैं आपको बता दूँ कि इसका आंसर है नो, पुलिस मना नहीं कर सकती है। 154 में एफआईआर के बारे में हमने पढ़ा है, सेक्शन, सेक्शन 154 में एफआईआर के बारे में हमने पढ़ा है। और मैं आपको इसमें प्रोविज़न बता दूँ कि जो प्रोविज़न इसके लिए आप यूज़ करेंगे, सेक्शन 178 सीआरपीसी, सेक्शन 156 2 सीआरपीसी, ये प्रोविज़न आप एक्सप्लेन करेंगे इस, इस क्वेश्चन को आंसर करने के लिए। सेक्शन 178 सीआरपीसी और सेक्शन 170, 156 2 सीआरपीसी, 156 सबसेक्शन 2 और सेक्शन 170 सीआरपीसी। तो ये तीन सेक्शन आपने देखना है बेयर एक्ट से इस क्वेश्चन को आंसर करने के लिए। और मैं आपको ये बता दूँ कि जीरो एफआईआर कहने का मतलब है कि एफआईआर किसी भी जगह पे, किसी भी पुलिस स्टेशन में फाइल की जा, लॉन्च की जा सकती है, irrespective of the place of incident और जुडिक्शन। बाद में क्या होता है कि बाद में उस एफआईआर को ट्रांसफर कर दिया जाता है to appropriate police office, police station. This is the concept of zero FIR. What is the concept of zero FIR? FIR can be filed in any police station, irrespective of place of incident, irrespective of place of jurisdiction, <coughs> and same can be later transferred to appropriate police station. तो यही कॉन्सेप्ट है आपका जीरो एफआईआर का। ये जो तीन सेक्शन मैंने लिखे हैं, इन तीनों सेक्शंस को आप रीड करेंगे तो आपको और क्लैरिटी आएगी। मैं एक जजमेंट भी बता देता हूँ इस पॉइंट के ऊपर, जो कि आप इंपॉर्टेंट जजमेंट है। Satwinder Kaur versus NCT of Delhi, Supreme Court की जजमेंट है, Satwinder Kaur versus NCT of Delhi. तो इसमें सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा है, मैं रेशियो रीड कर देता हूँ, important point. At the stage of investigation, material collected by investigating officer cannot be scrutin-, judicially scrutinized for arriving at a conclusion that police station officer of particular police station would not have territorial jurisdiction. At the stage of investigation, materials collected by investigating officer cannot be, cannot be, word here is cannot be judicially scrutinized for arriving at a conclusion that police station officer of particular police station would not have territorial jurisdiction. जब आप सेक्शन 156(2 को पढ़ोगे तो 156 सबसेक्शन 2 ये कहती है कि जो भी प्रोसीडिंग्स है, मैं रीड कर देता हूँ 156(2 को, जस्ट होल्ड ऑन, 156(2 को मैं रीड कर देता हूँ।
बेयर एक्ट को आपने कई बार पढ़ना है, बेयर एक्ट से ही आप मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस के आंसर्स आप कर पाएंगे। 156(2 कहती है no proceeding of a police officer in any such case shall at any stage be called in question on the ground that the case was one which such officer were has not empowered under this section to investigate. है ना? No proceedings of a police officer in such case shall at any stage be called in question on the ground that case was one which such officer was not empowered under this section to investigate. So 162 of CRPC contains an embargo that no proceeding of a police officer shall be challenged on the ground that he has no territorial power to investigate. तो नेचुरली वहां पर एफआईआर के केस, एफआईआर के साथ भी ऐसा ही है। अगर मान लो कि इन्वेस्टिगेशन के बाद इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर किसी कंक्लूजन पे पहुंचती है कि जो, जो कॉज ऑफ एक्शन है वो वहां पर, जो वहां पर उसके टेरिटोरियल जुरिडिक्शन में अराइज नहीं हुआ है, तो वो रिपोर्ट बना करके अंडर सेक्शन 170 सीआरपीसी में वो फॉरवर्ड कर देगी, अ, मजिस्ट्रेट को, राइट। मतलब मान लो कि एफआईआर लॉज भी इन्वेस्टिगेशन करने और उसको पता लगा कि ये हमारे टेरिटोरियल जुरिडिक्शन में नहीं आती है, ये मामला हमारे टेरिटोरियल जुरिडिक्शन का नहीं है, तो वहां पर एक रिपोर्ट बना करके वो मजिस्ट्रेट को जो, जो मजिस्ट्रेट एम्पावर्ड है to take cognizance of that offence, वहां पर उसको फॉरवर्ड कर देगी, राइट। अब वन सिक्स, वन सेवेंटी एट को जब आप देखोगे तो 178 बात करती है section 178 of CrPC place of inquiry और ट्रायल के बारे में, जहां पर कि अनसर्टेन हो कि कौन से एरिया में ऑफेंस कमिट हुआ है। तो मान लो कि पार्टली एक एरिया में है, पार्टली दो एरिया दूसरे एरिया में है। तो कहने का मतलब है कि ऐसे केसेस में इन्वेस्टिगेशन के लिए पुलिस ऑफिसर मना नहीं कर सकती, एफआईआर लॉन्च करने से मना नहीं कर सकती, जीरो एफआईआर लॉन्च हो सकती है, बाद में उसको दूसरे को ट्रांसफर किया जा सकता है। Ramesh Kumari versus state NCT of Delhi की जजमेंट भी आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। Satvir Kaur versus state of, पहली जजमेंट थी कौन सी थी वो? सतवी-, Satwinder Kaur, sorry, Satwinder Kaur versus government of NCT of Delhi, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर आते हैं, question number four B. Question number four B क्या कहती है? Question four B, four B कहता है आपका चार्ज से रिलेटेड है ये। फोर बी क्या है? चार्ज से रिलेटेड है। मैं क्वेश्चन पढ़ देता हूं फिर आंसर करेंगे इसको। आसान है, बहुत ही आसान है ये क्वेश्चन।
देखो, अगर आप इसको ये समझो कि सेक्शन 215 सीआरपीसी के से ये क्वेश्चन है, तो ये बात करती है effect of errors in charge की। क्वेश्चन नंबर फोर बी बात करती है सेक्शन, इसका आंसर जो है वो सेक्शन 215 सीआरपीसी है। अगर मान लो जिस पर्टिकुलर्स में जो ऑफेंस है या जो पर्टिकुलर्स रिक्वायर्ड हैं चार्ज फ्रेम करते वक्त, अगर उसको उसमें उसको रिकॉर्ड करने में कोई एरर हो जाती है, कोई ओमिशन हो जाता है, तो क्या वहाँ पर वो उसका क्या इफेक्ट होगा, क्या वो मटेरियल होगा, क्या वो उस उसकी वजह से जो चार्ज जो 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 प्रोसीडिंग्स हैं वो विशिएट हो जाएगी। तो यही यहाँ पर ये सेक्शन फोर बी है। तो इसको जब हम आंसर करेंगे तो इसको हम आंसर दो सेक्शन से करते हैं। सेक्शन इसमें मैंने आपको बताया था ना कि इंटरलिंकेजेस, तो ये जो लिंकेजेस है वो यहाँ पर आपके लिए जरूरी है। यहाँ पर ये यहाँ पर ये दो सेक्शंस मैं यूज कर रहा हूँ, सेक्शन 215 सीआरपीसी एंड सेक्शन 464 सीआरपीसी। दोनों ही सेक्शंस आपने यूज करने हैं। सेक्शन 215 सीआरपीसी को भी यूज करना है और सेक्शन 400 सेक्शन 464 सीआरपीसी को भी यूज करना है। तो जो आंसर है इस क्वेश्चन का वो आंसर ये है कि effect of errors in charge is not is it is not material unless accused is misled by such error or omission and it has occasioned failure of justice. यही 215 सीआरपीसी कह भी रही है, वो मटेरियल नहीं है। और 464 सीआरपीसी को भी जो आप रीड करेंगे तो वो भी यही कहती है कि unless failure of justice occasioned retrial can not be directed, unless failure of justice occasioned retrial can not be directed. तो मैं ये नहीं, मैंने शॉर्ट में आपको सेक्शन 215 सीआरपीसी और 464 सीआरपीसी को बताया, आप उसकी इलस्ट्रेशंस को देख लेना, वही सेम क्वेश्चन भी है इसमें जो इलस्ट्रेशंस में है। तो ये मटेरियल नहीं है अगर वहाँ पर एरर है चार्ज में भी, क्योंकि accused is not misled by such error or omission and it has not occasioned in failure of justice. अगर उससे कोई जो फेलियर ऑफ जस्टिस को हिंदी में आप क्या कहेंगे कि अगर न्याय की अवधारणा को ठेस पहुँची है या फिर या फिर सही निर्णय तक नहीं पहुँचा जा सका है, उसकी वजह से अगर ऐसा कुछ हुआ है और अक्यूज्ड को कोई नुकसान हुआ है उससे, तो फिर तो ठीक है, अदरवाइज वहाँ पर उसको उस एरर से, उस चार्ज में जो एरर हुआ है उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, उससे वो, उससे प्रोसीडिंग्स विशिएट नहीं होगी। अब देखो यहाँ पर इसमें जो एरर क्वेश्चन बिल्कुल सेम है, जैसे मान लो कि मैं आपको एग्जाम्पल इसमें बता देता हूँ प्रॉब्लम्स में क्या कहा गया है कि अगर मान लो कि चार्ज में 242 आईपीसी में चार्ज किया गया है और लिखा गया है कि having been in possession of counterfeit coin having known at the time when he became possessed thereof that such coin was of was counterfeit, तो यहाँ पर फ्रॉडुलेंटली वर्ड नहीं लिखा गया है। तो फ्रॉडुलेंटली वर्ड जब नहीं लिखा गया है तो जब तक ये फैक्ट ये, ये क्लियर नहीं हो जाता है कि A was in fact misled by this omission, error shall not be regarded as material. तो यहाँ पर ये मटेरियल होना चाहिए यहाँ, लेकिन यहाँ पर एरर जो है अगर टेक्निकल एरर है तो उससे एक टेक्निकल एरर की वजह से वहाँ पर उसका, उसका प्रभाव नहीं पड़ेगा, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन फाइव। क्वेश्चन फाइव को भी मैं डिस्कस नहीं कर रहा हूँ क्योंकि डिस्चार्ज एंड एक्विटल के ऊपर मैंने पूरी वीडियो बनाई है, तो डिस्चार्ज एंड एक्विटल की वीडियो आप वीडियो लेक्चर को आप देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव में एक्विटल डिस्चार्ज के बीच का क्या डिफरेंस है, डिसमिसल ऑफ कम, तो इसके, इसके ऊपर पूरी एक वीडियो है, तो आप उसको देख सकते हैं। अब आ जाओ क्वेश्चन फाइव बी के ऊपर, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन फाइव बी, एक प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम ये कहती है कि एक एफ आई आर लॉज हुई है, एफ आई आर लॉज हुई है under section, F I R lodge हुई है अंडर सेक्शन 408 और 420 में, राइट, 408, 420, 48 आईपीसी में <clears throat> लॉज हुई है F I R against X, X के अगेंस्ट।
इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट करने के बाद अंडर सेक्शन 173 सीआरपीसी जो मजिस्ट्रेट को भेजी गई, तो उसमें ये कहा गया कि केस सिविल नेचर की है, केस सिविल नेचर का है, तो यहाँ पर इसमें जो इस केस को क्लोज कर दिया जाए। अब कंपनी ने क्या किया, प्रोटेस्ट पिटीशन फाइल किया। यहाँ पर क्या फाइल किया, प्रोटेस्ट पिटीशन फाइल किया, और प्रोटेस्ट पिटीशन फाइल करके मजिस्ट्रेट के पास इसमें उसने कहा कि नहीं, प्राइमा फेसाई केस है और जो, जो लीगैलिटी है उसको चैलेंज किया on the ground that magistrate has no power to issue process against him without complying with the provisions of section 200 and 202 CrPC, 200 and 202 CrPC। ठीक है, कहने का मतलब इसमें सिंपली अगर क्वेश्चंस को मैं ये बता दूँ आपको कि ये कहा गया कि मैजिस्ट्रेट ने, अ, प्रोसेस इश्यू कर दिया, जबकि 173 सीआरपीसी में जो पुलिस रिपोर्ट आई थी, पुलिस रिपोर्ट में ये कहा गया था कि यहाँ पर, अ, कोई मटेरियल नहीं, ये केस सिविल नेचर का है, यहाँ पर क्रिमिनल नेचर का क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स नहीं चलाई जा सकती, या कह लो आप उसको कि आप इसको सिंपली आप ऐसे समझो कि वो क्लोजर रिपोर्ट था एक तरह से, वो 173 में जो पुलिस ने सेंड किया। लेकिन मैजिस्ट्रेट ने क्या किया, जो इन्वेस्टिगेशन रिकॉर्ड्स थे उनको देखने के बाद ये बताया कि प्राइमा फेसाई केस बनता है और इश्यू कर दिया प्रोसेस को। तो ये इस ऑर्डर को चैलेंज किया गया, मैजिस्ट्रेट के इस ऑर्डर को चैलेंज किया गया कि on the ground that magistrate has no power to issue process against him without complying with the provisions of section 200 and 202 CrPC। तो मैं आपको शॉर्ट में बता दूँ, वैसे प्रोटेस्ट पिटीशन के बारे में मैंने एक वीडियो भी, मैंने एक छोटा सा एक अपने लेक्चर का ही एक पार्ट मैंने अपलोड किया है, तो उसको भी आप देख सकते हो। प्रोटेस्ट पिटीशन की जब बात करते हैं तो प्रोटेस्ट पिटीशन जब आप आती है, जब मान लो पुलिस ने क्लोजर रिपोर्ट फाइल कर दी है और, और प्रोटेस्ट पिटीशन फाइल किया गया है, तो मजिस्ट्रेट के पास तीन ऑप्शन होते हैं। या तो वो पुलिस ने जो ऑप्शन, जो फाइनल रिपोर्ट जो दी है, जो चार्जशीट फाइल किया है, उसको वो एक्सेप्ट कर ले और प्रोटेस्ट पिटीशन को रिजेक्ट कर दे, या वो ये भी कर सकती है कि प्रोटेस्ट पिटीशन को भी एक्सेप्ट कर, एक्सेप्ट कर सकती है और सॉरी जो चार्जशीट है, जो फाइनल रिपोर्ट है, उसको एक्सेप्ट कर सकती है और जो प्रोटेस्ट पिटीशन है उसको एज अ कंप्लेंट ट्रीट करके in accordance with the section 200 and 202 CrPC जो एग्जामिनेशन ऑफ कंप्लेंट का है उसके अकॉर्डिंग प्रोसीड कर सकती है, या फिर वो प्रोटेस्ट पिटीशन को एक्सेप्ट करके फाइनल रिपोर्ट को रिजेक्ट कर सकती है और कॉग्निजेंस ले सकती है। इसके बारे में एक छोटी सी वीडियो भी है, आप उसको भी देख लेना तो आपको पता लग जाएगा। लेकिन इस क्वेश्चन का आंसर आप कर सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट की एक जजमेंट थी India Karat versus India Karat private limited versus state of Karnataka. India, आप दोबारा से मैं रिपीट कर देता हूँ, India Karat, India Karat private limited, private limited versus state of Karnataka.
इस जजमेंट में सुप्रीम कोर्ट <clears throat> ने ये कहा है कि upon receipt of police report under section 173 a magistrate is entitled to take cognizance of offence under section 191B of civil procedure, sorry, of criminal procedure code, even if police report is to the effect that no case is made out against accused. मतलब पुलिस रिपोर्ट फाइल होने के बाद 173(2 में मजिस्ट्रेट कॉग्निजेंस ले सकती है, इवन अगर मान लो कि जो पुलिस रिपोर्ट है उसमें ये कहा गया है कि कोई केस नहीं बनता है अक्यूज्ड के अगेंस्ट। इसमें आगे कहा गया इसी जजमेंट में magistrate can take into account statements of witnesses examined by police during investigation and take cognizance of offence complained of and order the issue of process to accused. Magistrate can ignore the conclusion arrived at by investigating officer and independently apply his mind to the facts emerging from investigation and take cognizance of case if he thinks fit in execution of his power under section 191B and direct issue of process to accused. तो कहने का मतलब है कि ऐसा जरूरी नहीं है कि अगर पुलिस ने 173 की रिपोर्ट में क्लोजर फाइल कर दिया है कि इस प्लेस को क्लोज कर दिया तो magistrate is duty bound to accept that report and close the case. No, magistrate को अपना दिमाग अप्लाई करना है, जो इन्वेस्टिगेशन रिकॉर्ड्स हैं, जो स्टेटमेंट्स हैं, उनको देखना है। अगर मजिस्ट्रेट को लगता है कि प्राइमा फेसाई केस बनता है तो वो वहां पर उसमें इश्यू प्रोसेस को इश्यू कर सकती है। नुपुर तलवार वर्सेस सीबीआई की जजमेंट में भी यही हुआ था, जो आरुषि जजमेंट, आरुषि हत्याकांड के नाम से जानते हैं उसको। तो उस केस में भी मजिस्ट्रेट ने रिजेक्ट कर दिया था जो कंक्लूजन दी गई थी फाइनल रिपोर्ट बाय सीबीआई ने जो अपनी फाइनल रिपोर्ट में जो कंक्लूजन दी थी और फर्दर कॉग्निजेंस लिया था, उसमें भी, उसमें भी सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा था कि court should exercise utmost restraint and caution before interfering with the order of taking cognizance of magistrate. तो कहने का मतलब है ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने कई सारी जजमेंट में कह दिया। मैं एक दो जजमेंट और आपको बता देता हूँ, आप केस स्टडी कर सकते हैं। R R Chari versus state of Uttar Pradesh, Bhagwant Singh versus commissioner of police, तो ये दो तीन केसेस और आप देख सकते हैं। अमृत भाई शंभूलाल भाई पटेल वर्सेस सुमन भाई कांतिलाल कांति भाई पटेल, इन सारे ही केसेस में मोर और लेस यही बात कही गई है कि वहां पर मैजिस्ट्रेट की, मैजिस्ट्रेट का पावर है, मैजिस्ट्रेट की अथॉरिटी है, राइट। अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर सिक्स ए के ऊपर।
Question six A, question six A कहती है when can a warrant be issued by court in lieu of summons. When can, when can a warrant be issued by court in lieu of summons. Summons के बदले वारंट कहाँ इश्यू किया सकता है? तो इसके लिए आंसर आपको कहाँ मिलेगा? सेक्शन 87 सीआरपीसी में आपको आंसर मिलेगा। सेक्शन 87 सीआरपीसी को आप रीड कर लोगे, इस क्वेश्चन का आंसर आपको मिल जाएगा कि कहाँ कहाँ warrant in lieu, warrant can be issued in lieu of summons. मैं बता देता, मैं रीड कर देता हूँ। Where court has reason to believe that person summoned has absconded or will disobey the summon. Absconded, कुछ वर्ड्स ऐसे आपने याद रखना, जैसे ना, तो एब्सकॉन्डेड आप याद रखोगे तो अपने आप ही समझ जाओगे आप क्या, अच्छा जी वो अब एब्सकॉन्डर था इसी वजह से, या फिर वो कोर्ट को लगता है कि वो विल डिसोबे द समन, तो एब्सकॉन्डिंग, डिसोबीडियंस, तो एब्सकॉन्डेड, विल डिसोबे, अगर आप ये याद रखते हैं तो आप आंसर कर सकते हैं। या फिर where accused और witness summoned failed to appear before court, court के सामने नहीं आया, कोर्ट को शक है कि वो भाग जाएगा, कोर्ट को शक है कि वो नहीं आएगा, अपीयर नहीं होगा, तो ऐसे केसेस में वहां पर सेक्शन 87 कोर्ट्स को ये अधिकार देती है, पावर देती है कि वहां पर वो वारंट भी इश्यू कर सकती है इन ल्यू ऑफ समन्स। हाँ, लेकिन यहाँ पर एक चीज आपने याद रखना है जो इंपॉर्टेंट पॉइंट इन सब वर्ड्स के अलावा, कि reasons to be recorded in the writing, reasons to be recorded in writing, जहां भी कोर्ट ने ऐसा किया है वहां पर उसको रीजंस अपने रिकॉर्ड करने होंगे। मधु लिमये के केस सुप्रीम कोर्ट की आप पढ़ सकते हैं इस पॉइंट के ऊपर आंसर करने के लिए, राइट। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स बी के ऊपर। क्वेश्चन नंबर सिक्स बी क्या कहती है? क्वेश्चन नंबर सिक्स बी अबेटमेंट के बारे में बात करती है कि कब अबेटमेंट होगी प्रोसीडिंग्स की। क्वेश्चन नंबर सिक्स बी, इसका आंसर मिलेगा आपको सेक्शन 394 ऑफ सीआरपीसी में। कहाँ मिलेगा इसका आंसर आपको? सेक्शन 394 ऑफ सीआरपीसी में। इसमें ये कहता है, इस ये क्वेश्चन क्या कहती है, क्वेश्चन सिक्स बी, कि जहां पर कन्विक्शन हो गई है ट्रायल कोर्ट से, ए, ए की कन्विक्शन हो गई है ट्रायल कोर्ट से और उसको टू इयर्स की पनिशमेंट मिली है, लेकिन वो ए की कन्विक्शन हुई है, टू इयर्स की पनिशमेंट सेंटेंस उसको अवार्ड किया गया है, अपील में मामला जाता है, during pendency of appeal A की डेथ हो जाती है, ए की डेथ हो जाती है। अब ए का जो बेटा है वो बी है, बी एक एप्लीकेशन लगाता है और कहता है कि अपील को फाइनली डिसाइड किया जाए। तो क्या इस केस में अबेटमेंट होगी, नहीं होगी, अपील को सुना जाएगा, नहीं सुना जाएगा, यही क्वेश्चन है इसमें। कहने का मतलब अगर आप इसको ये सब क्वेश्चन आपका ये कहता है कि during pendency of appeal A की डेथ हो जाती है, अक्यूज्ड की डेथ हो जाती है।
तो अब यहाँ पर <clears throat> जो प्रोविजो है सेक्शन 394 सबसेक्शन 2 का, तो प्रोविजो जो आप रीड करोगे तो वो कहता है कि जो नियर रिलेटिव्स हैं एपिलेंट के, वो अप्लाई कर सकते हैं to appellate court within 30 days of death of appellant for leave to continue the appeal. Within 30 days near relatives apply कर सकते हैं for leave to appeal, to leave to continue the appeal, and if such leave is granted, appeal shall not abate. If such such leave is granted, appeal shall not abate. Appeal की उसमें अबेटमेंट नहीं होगी। अ, क्या क्यों से? तो यहाँ पर नियर रिलेटिव में कौन-कौन आ रहे हैं? नियर रिलेटिव में पेरेंट्स आते हैं, स्पाउस आते हैं, लीनियल डिसेंडेंट्स आते हैं, ब्रदर आता है, सिस्टर आता है। तो कहने का मतलब है यहाँ पर बेटे ने अप्लाई किया है, 30 दिन के अंदर किया है, तो वहाँ पर <clears throat> वहाँ पर वो आगे उसको कंटिन्यू किया जाएगा, उसकी अबेटमेंट नहीं होगी। राइट, सेक्शन 394 को आप रीड कर सकते हैं ऐसे क्वेश्चंस को आंसर करने के लिए। तो ये था question 6। This is all for today. We will discuss remaining part. अब इसके अभी इसमें क्वेश्चंस और भी हैं। तो नेक्स्ट अभी इसमें सिक्स, क्वेश्चन नंबर 10 तक है, क्वेश्चन नंबर 6 तक हमने डिस्कस किया है, क्वेश्चन नंबर 10 तक है इसमें, अ, तो हम इसको नेक्स्ट लेक्चर में एक पार्ट में और कर लेंगे। तो नेक्स्ट पार्ट में इसको डिस्कस करेंगे। उसमें, उसमें सिविल प्रोसीजर कोड अभी मोस्टली क्रिमिनल प्रोसीजर कोड के थे। नेक्स्ट जो 7 8 9 10 के जो क्वेश्चन हैं उनमें क्रिमिनल एक क्रिमिनल और सिविल दोनों के ही हैं। तो नेक्स्ट लेक्चर में हम उसको डिस्कस करेंगे। और till then you keep thinking, keep revising, keep conceptualizing, keep conceptualizing, sorry, right. तो ऑल द बेस्ट।